Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मार्केट में आज इतना ज़बरदस्त गिरावट क्यों हुआ, इसके पीछे का क्या-क्या वजह है, कौन-कौन सा ऐसा न्यूज़ है जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए और आगे हम लोग क्या कर सकते हैं फंडामेंटली भी और टेक्निकली भी, यानी कि न्यूज़ के बेस्ड पे क्या गिरावट हुआ है और टेक्निकल बेस्ड पे क्या गिरावट हुआ है, इन सभी पॉइंट्स के ऊपर हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए अब एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखेंगे तो आज जो है NIFTY आपको गैप अप ओपन हुआ था, एक अच्छा गैप अप ओपनिंग हम लोगों को NIFTY में देखने को मिला और उसके बाद जो है आपको मॉर्निंग से ही हम लोगों को एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। कल के वीडियो में हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किया था जो कल गैप अप ओपनिंग हो सकता है उसके ऊपर डिटेल में हम लोगों ने एनालिसिस किया था। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है, एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग देख लीजिएगा, काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं। तो फाइनली जो है NIFTY आज इंट्राडे में तकरीबन 400 पॉइंट से भी ज़्यादा का मोमेंटम किया और NIFTY ऑलमोस्ट आपको 0.76% पे नीचे सेटल हुआ है। इसके पीछे का कुछ फंडामेंटल रीजन है। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो जितना भी हैवी वेट स्टॉक है उन सभी स्टॉक्स में जो है एक बहुत ही जबरदस्त गिरावट देखने को मिला। कोटक बैंक में पौने दो परसेंट से ज्यादा का गिरावट, एक्सिस बैंक में पौने परसेंट का गिरावट, H D F C bank point eight three percent की गिरावट, रिलायंस दो परसेंट से ज़्यादा गिरा, एल एन टी ऑलमोस्ट पौने तीन परसेंट आपको गिरा, मारुति ढाई परसेंट के आसपास गिरा, एशियन पेंट डेढ़ परसेंट। तो यानी कि जितना भी हैवी वेट स्टॉक है उन सभी स्टॉक्स में हम लोगों को एक अच्छा गिरावट देखने को मिला। अब इन सभी गिरावट के पीछे का वजह क्या है, चलिए एक एक करके सबसे पहले समझते हैं। जो सबसे पहला आपको वजह है, एक है क्रूड ऑयल के ऊपर आपको अनसर्टेनिटी है। मार्केट ये एक्सपेक्ट कर रहा है जो अगर क्रूड ऑयल का डिमांड आपको नहीं बढ़ता है, पिकअप नहीं होता है, तो ओपेक प्लस जो वॉलेंटरीली आपको 2.2 मिलियन बैरल जो उन्होंने कटौती किया हुआ है वो आपको जून के बाद भी एक्सपेंड हो सकता है, एक्सटेंड हो सकता है ये। और ये चीज जो है आपको मार्केट को पसंद नहीं आ रहा है। तो एक क्रूड ऑयल के ऊपर जो है आपको अगर डिमांड नहीं बढ़ता है तो ये जो कट उन्होंने किया है वो और भी ज्यादा एक्सटेंड हो सकता है। तो जो सबसे पहला रीजन है एक ये है। दूसरा एक और जो रीजन है वो है आपको इलेक्शन से पहले काफी आपको मार्केट लास्ट अगर वन टू मंथ में देखेंगे तो एक अच्छा तेजी हुआ। यहाँ पे हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। हायर लेवल्स पे जो है लगातार आपको प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है और एफ आई आई जो है वो आपको इमर्जिंग मार्केट से अपना पैसा निकाल रहे हैं। साथ ही साथ जब इलेक्शन का टाइम आता है तो वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी हम लोगों को देखने को मिलता है और ये भी एक वजह है जिसके ऊपर जो है आपको मार्केट काफ़ी फोकस है। तो यहाँ पे एक प्रॉफिट बुकिंग ऊपर के लेवल पे आ सकता है, तो मार्केट के लिए ये ज़्यादा कंसर्निंग नहीं है क्योंकि ये आपको ऑलमोस्ट 0.75% का फॉल जो है ये ज़्यादा फॉल नहीं हो सकता। आपके पोर्टफोलियो में जरूर ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा हो, बट मार्केट के लिए इतना बड़ा फॉल जो है वो आपको ज़्यादा नहीं है, ये एक रेगुलर फॉल है। इसके साथ ही जो है आपको यूएस का जो एम्प्लॉयमेंट डेटा आया है उसके बेसिस पे या फिर इन्फ्लेशन जो डेटा आया है उसके बेसिस पे क्या रेट कट होता है या नहीं होता है, फाइनेंशियल ईयर 25 में अगर पहला रेट कट आता है तो उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा फोकस होगा। तो इन सभी पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखते हुए मार्केट में जो है आपको एक अच्छा गिरावट भी देखने को मिला। और आज वीकली क्लोजिंग था, तो वीकली क्लोजिंग की अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको स्टॉक सॉरी NIFTY में एक अच्छा हम लोगों को गिरावट ऊपर के लेवल से देखने को मिला। तो अभी हम लोगों को यहाँ पे NIFTY में क्या करना चाहिए? वीकली बेसिस पे अगर हम लोग देखेंगे तो वीकली बेसिस पे जो है हम लोगों को एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अगर हम लोग क्लियरली यहाँ पे देखेंगे तो कल भी हम लोगों ने डिस्कशन किया था, यहाँ पे एक डबल टॉप का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है और स्टॉक ने इसी लेवल पे सॉरी NIFTY ने इसी लेवल पे रेसिस्टेंस फेस किया है। चलिए अब डेली बेसिस पे यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो डेली बेसिस पे हम लोगों को क्या दिख रहा है। डेली बेसिस पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे NIFTY ने प्रीवियस थ्री TRADING सेशन का जो गेन था यहाँ पे सारा गेन NIFTY ने दे दिया है। एक स्ट्रॉन्ग बियरिश इंगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन हम लोगों को देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही अगर बात करेंगे तो ऊपर के लेवल पे जो है हम लोगों को यहाँ पे एक रेसिस्ट ट्रेंड लाइन का रेसिस्टेंस भी देखने को मिल रहा है और डाउन साइड से हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी देखने को मिल रहा है। यानी कि स्टॉक जो है आपको एक चैनल पैटर्न में ट्रेड कर रहा है, स्टॉक अपने चैनल के अपर लेवल पे ट्रेड कर रहा है और सॉरी NIFTY अपने चैनल पैटर्न के अपर चैनल पे ट्रेड कर रहा है। वहां पे NIFTY ने डबल टॉप बनाया और डबल टॉप बनाने के बाद एक बियरिश इंगल्फिंग कैंडल का फॉर्मेशन किया, यानी कि NIFTY जो है अब स्लो एंड स्टेडी 22,000 की तरफ आ सकता है। ये अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन कर देता है, ये जो इमीडिएट सपोर्ट है अगर इस लेवल के नीचे सस्टेन करना स्टार्ट कर देता है, जो यहाँ पे आपको गैप गैप डाउन ओपनिंग के बाद एक अच्छा बाइंग देखने को मिला, अगर इस लेवल के नीचे आपको ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है जो कि है 22,300, तो 22,300 के नीचे जो है इमीडिएटली NIFTY में जो है हम लोगों को 300 300 पॉइंट का गिरावट, फर्दर गिरावट देखने को मिल सकता है। तो अभी भी जो है NIFTY में आपको डाउन साइड का मूव ही ज़्यादा देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ ऊपर के लेवल से आपको रिजल्ट के बाद सभी बड़े स्टॉक्स में एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है, तो उसका भी इफेक्ट जो है हम लोगों को NIFTY में दिख रहा है। वहीं अगर बैंक NIFTY की बात करेंगे तो बैंक NIFTY में भी हम लोगों को जो है एक आपको निगेटिव कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। ऊपर 50,000 के लेवल से जो है बैंक NIFTY में भी हम लोगों को एक अच्छा यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रहा है। तो बैंक NIFTY भी नीचे की साइड में आपको स्लाइड हो सकता है, क्योंकि अगर मेजर बैंक NIFTY का कंस्टिट्यूएंस अगर एचडीएफसी बैंक नीचे जाता है, एसबीआई नीचे जाता है, आईसीआईसीआई बैंक नीचे जाता है, तो डेफिनेटली जो है यहाँ पे बैंक NIFTY भी ड्रैग होगा और बैंक NIFTY भी जो है यहाँ पे आपको एक रेसिस्टेंस फेस कर रहा है ऊपर की साइड में 50,000 के लेवल पे। तो अभी के लिए जो है हम लोगों को थोड़ा सा वेट करना होगा। वीकली कैंडल अगर बैंक NIFTY का भी देखेंगे तो यहाँ पे अपर वीक रिजेक्शन दिख रहा है, जो कि क्लियरली इंडिकेट कर रहा है जो बैंक NIFTY में ऊपर के लेवल पे सेलिंग हम लोगों को यहाँ पे दिख रहा है। एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, एक राइजिंग वेज पैटर्न में बैंक NIFTY ट्रेड कर रहा है और डेली चार्ट पे अगर देखेंगे तो क्लियरली जो है हम लोगों को ये दिख रहा है। तो नीचे की साइड में बैंक NIFTY भी स्लो एंड स्टडी जो है आपको 48,000, 48, 47,900 इन सभी लेवल्स पे आ सकता है। तो यहाँ पे आपको घबराना नहीं है, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। जरूरी नहीं है जो मार्केट गिरेगा तो आपके पास जो स्टॉक है वो भी गिरेगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता है। तो वो डिपेंड करता है जो आपका चार्ट का कैसा टेक्निकल सेटअप है या उस पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर कोई न्यूज़ है, पॉजिटिव न्यूज़ है, नेगेटिव न्यूज़ है, तो काफ़ी सारे फैक्टर है। अगर यहाँ पे आपको अक्रॉस द मार्केट सेलिंग होगा तभी जो है स्टॉक में गिरावट होगा, नहीं तो यहाँ पे जरूरी नहीं है जो हर स्टॉक गिरे, मार्केट गिरेगा तो सभी स्टॉक्स जो है वो आपको गिरेंगे ही। तो आपको पैनिक नहीं करना है, बट कॉशियस जरूर रहना है। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।